हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप एकदम मस्त होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूट्यूब Thamnail के बारे में, कैसे हम अपनी फ़ोटो का यूट्यूब Thamnail बनाएंगे। तो सिंपल से करना कुछ नहीं है, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है पिक्सल लैब। और पिक्सल लैब ओपन करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो होगा। तो आपको करना क्या है, सिंपल से यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा इमेज साइज, इस पर आपको क्लिक करना है और कस्टम पर क्लिक कर देना है और थोड़ा सा नीचे आना है। तो यहाँ पर आपको लिखेगा यूट्यूब Thamnail, इस पर आपको क्लिक करना है और ओके कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद इसका जो ये न्यू ट्रैक्स है या इसको हम यहाँ से हटा देंगे। ओके, अब आपको यहाँ पर कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ इस वाले सर्कल पर क्लिक करना है और फर्स्ट नंबर पर है कलर, इस पर जाएंगे और यहाँ से कोई भी कलर को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पर ग्रेडियंट पर क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। अब मान लीजिए मैं इस कलर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से कर देंगे डन। अब आपको इस वाले प्लस आइकन पे आपको क्लिक करना है ऊपर, ठीक है, और फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है क्योंकि हमको एक फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ से हम ले लेते हैं कोई फ़ोटो, ठीक है। मान लीजिए मैं इस फ़ोटो को यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस फ़ोटो को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से करेंगे डन। अब ये फ़ोटो यहाँ पर ऐड हो चुकी है दोस्तों। अब इसको थोड़ा सा हम रोटेट कर लेंगे। रोटेट करने के लिए सिंपल से इस आइकन को प्रेस करके कुछ इस टाइप से आपको साइड करना है, ठीक है। अब इसको हम यहाँ साइड पे एडजस्ट कर लेंगे कुछ इस टाइप से, ठीक है। ओके, तो यहाँ से ऐड करने के बाद अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है इस वाले गोले पे, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्ट्रोक, इस पर आपको क्लिक करना है और इसे इनेबल कर देना है, जिससे हमारी फ़ोटो पर थोड़ा सा शेडो क्रिएट हो जाए, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ाना है कुछ इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से आपको बढ़ा देना है और यहाँ से डन कर देना है। और थोड़ा सा नीचे और आना है तो यहाँ पर आपको मिलेगा शेडो, इस पर आपको क्लिक करना है एंड इसे भी इनेबल कर देना है। अब आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोटो के साइड से थोड़ा सा शेडो क्रिएट हो रहा है, तो इसका थोड़ा सा लेंस हम बढ़ा देंगे कुछ इस टाइप से और यहाँ से डन कर देंगे। अब दोबारा से आपको जाना है यहाँ प्लस आइकन पे और यहाँ से आपको जाने के बाद दोबारा से फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है और कुछ इमेज को ऐड करना है, जैसे कि लाइटरूम हो गया, जिससे भी आपने कोई भी फ़ोटो एडिट की हो उसका लोगो आपको ऐड करना है। जैसा कि मैंने यहाँ पर लाइटरूम को ऐड किया है तो मैं लाइटरूम को ऐड कर लूँगा इसका लोगो, और लोगो को थोड़ा सा छोटा करके साइज़ इसको हमको यहाँ पर ऐड करना है। इतना करने के बाद आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है और टेक्स्ट पे क्लिक करना है, क्योंकि हमको यहाँ पर कुछ टेक्सचर लिखना है। अब आपको इस टेक्स्ट को हटा देना है यहाँ डिलीट ऑप्शन से। अब आपको यहाँ पर कोई भी टेक्सचर लिख देना है, जैसा कि मैं लिख देता हूँ यहाँ पर सेनामेटिक, सेनामेटिक, ओके, और यहाँ से डन कर देंगे। और इसको थोड़ा सा मैं कैपिटल लेटर में लिखूँगा, तो यहाँ जो ये स्मॉल टी है और कैपिटल टी है, इस पर आपको क्लिक करना है। ये ऑटोमेटिक ही आपका कैपिटल लेटर में एडिट हो जाएगा और ओके कर देंगे। ये कुछ इस टाइप से, और इसको यहाँ पर ऐड कर लेंगे। इसका साइज मैं बड़ा रखूँगा, ओके। और यहाँ नीचे आपको ये ए दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा नीचे आ जाना है और फॉन्ट पे क्लिक करना है। और फॉन्ट पे क्लिक करने के बाद इसका थोड़ा सा हम यहाँ पर स्टाइलिश करने वाले हैं टेक्स्ट को, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको ऊपर आ जाना है। ऊपर आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है कलर वाले ऑप्शन पे और अपना जो भी कलर इसको सेलेक्ट करना चाहे कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पर कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, मान लीजिए ये वाले सेलेक्ट कर लिया मैंने और डन करूँगा। अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है स्ट्रोक पर, स्ट्रोक पर क्लिक करना है और इसे इनेबल कर देना है। थोड़ा सा नीचे आना है और इसका स्ट्रोक का साइज़ थोड़ा सा आपको बढ़ा देना है और डन कर देना है। और शेडो पे आएंगे, शेडो क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो ये भी हमारा यहाँ पर टेक्स्ट जो ऐड हो गया है। अब आपको थोड़ा और टेक्स्ट को ऐड करना है, इसी तरह आपको प्लस पे क्लिक करना है और टेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इसको डिलीट और यहाँ से जो भी आप लिखना चाहें कलर करेक्शन, कलर ग्रेडिंग या करेक्शन कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने कलर ग्रेडिंग लिख दिया है और ओके कर दूंगा।
और ओके करने के बाद इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा करेंगे कुछ इस टाइप से, और यहाँ साइड पे ऐड कर देंगे। और इसको कलर चेंज करने के लिए दोबारा उसी पे जाएंगे और यहाँ से कलर सेलेक्ट करेंगे, डन। अब आपको आ जाना है स्ट्रोक पर, एनेबल, शैडो, इनेबल, ठीक है, ओके। तो ये भी काम कंप्लीट हुआ। और दोबारा से आपको फिर से जाना है ऐड में और टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर कुछ आपको और भी टाइप करना है। मैं इसे लिख देता हूँ लाइटरूम कंप्लीट, लाइटरूम, चलो मैं लिख देता हूँ X M P presets, presets, okay और डन, ठीक है। प्रीसेट लिखने के बाद इसका साइज बड़ा, ओके, बड़ा करने के बाद आपको दोबारा वही प्रोसेस करना है, स्ट्रोक पे जाना है, इनेबल और शेडो को क्रिएट करना है, ठीक है, डन। इतना करने के बाद अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा टेक्स्ट को एक और ऐड करना है जो कि प्रॉपरली हमको बताना है कि हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो यहाँ पर लिख देना है फोर स्टेप में, फोर, चलो आसान तरीका लिख देते हैं, आसान तरीके, ठीक है। और यहाँ से एक इमोजी लगा देंगे, डन कर देंगे और इसका साइज बड़ा कर देना है थोड़ा सा। अब आपको दोबारा से जाना है नीचे स्ट्रोक पे और ओपन कर देना है, ठीक है। और शेडो पे जाएंगे, इसको इनेबल, और नीचे ऊपर थोड़ा सा आएंगे और यहाँ पर बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे, इनेबल कर देंगे, जिससे इसके पीछे एक हाइलाइट्स बैकग्राउंड ऐड हो जाए, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों।
ओके, तो आप देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव हमारा जो बैकग्राउंड है ना, बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है, ठीक है। और ये रहा हमारा यूट्यूब के लिए फ़ोटो एडिटिंग Thamnail और हमारा जो फ़ोटो एडिटिंग Thamnail है वो काफ़ी अट्रैक्टिव एंड मस्त लग रहा है। अब इसको सेव कैसे करना है आपको HD क्वालिटी में, वो भी हाई, तो यहाँ इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और सेव एज इमेज पर क्लिक कर देना है और यहाँ जेपी जो लिखा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ आपको पीएनजी सेलेक्ट करना है और कस्टम पे क्लिक करना है और नीचे आना है, अल्ट्रा लगा देना है आपको और यहाँ से सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना है। अब ये जो फ़ोटो है ना वो आपको अल्ट्रा और हाई HD क्वालिटी में यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। तो ये रहा वीडियो, आपको Thamnail kaise banaen आपने सीख लिया। अब आपको ऐसा ही Thamnail आपको बनाना है। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।